नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका सचकी आवाज में मैं आपका दोस्त मंदीप सिंग इन्षा का जोड़ा दोस्तों डेरस्टा सोदा के परमुख संत गुर्मित राम रहीम सिंग इन्षा पर हमारे देश के सबसे बड़ी प्वी चैनल की बड़ी पक्तरकार ने ट्वीट किया जिसको लेकर की लोग अब उन्हें खरी खोटी सुना रहे है दोस्तों ये देखिए कि अंजना उंकाशप अब तुमने बोल दिया है अब मोदी जी इसे बार नहीं आने देंगे वहीं एक मनीस नाम के वेक्ती ने इस पर रिपलाई गिया अंजना तुम पड़ी लिखी होकर मुर्खों जैसी बात क्यों करते है क्या सीबी आई कोर्ट दवारा दिया गया आखरी नेड़ने है अभी तो बारत देश का सुपरिम कोर्ट है तो अनपड़ वाली बात मत करो पैरोल हक है दो साल बाद सब को जितने काम देशित में संत गुर्मित राम रहीम सिंग जी ने किये है कोई करके तो दिखाए 134 कारी है सच का साथ देना हर किसी के बस की बात नहीं है सब माया रानी का चकर है पैसे खिला कर जो मर्जी बुला लो इनसे नेहा गरग निम्मी दिमाग होने या समझदार होने की गैरंटी नहीं है पढ़ा ही तो कुते भी कर लेते हैं जनवर विस सब सीख लेते हैं जो भी सिखाओ इनसे यहीं उमिध है सारे देश को आगे एकने और रिपलाई किया है उल्लू बोलता है शूरज नहीं होता पर उसके पास आंखें नह अहय है और यहां पर दखीए कि एक ने दो मीडिया के मूँ में जुता थमबा दिया है गोर्मिट वाला तो वहीं पर एक और रिपलाई किया और नाराज हो जाएंगे ऐगंने रिपलाई किया Hmm महोतरमा आपके स्विकारिये या एस्विकारिये होने से काम चलेगा क्या आप तो टीवी सो में डिबेट कराईए और अपना टी आरपी सिधा कीजिए और जहां कहीं मुसलमानों के साथ अन्याय हो रहा है उस पर बड़े बड़े नेताओं को बुला कर सेकुलर सब्दों की व दूंडेगी आप लोग राजी ने रिपलाई गया अंजना उमकाश्यब तेरे हर ट्वीट के दाम अलग से तैय होते है या डबल क्रोस करके मोर्निंग वाक्स से महरूम होना है वहीं रोईत आलोचक ने लिखा इसमें इने का खर्चा नहीं मिला है क्या लगता है अंजना उमकाश्यब जी आपको गनेश्पवार ने ट्वीट लिखा कि अपरादी तो परलेमेंट में है बोपाल में जहांपर की साद्वी पर ग्याठा कुर वहां से संसद बनी है प्रियंका ने और रिपलाई गिया मैडम जी मैंने दो सुना था कि आपको चम्की बुखार हो गया है जिससे आपकी तबियत बहुत ज़्यादा खराब है और आप साइद मरने की कगार पर है प्रियंका ने और रिप्लाई गिया हे राम ये अंजना ओम मोदी ही है न इसको क्या हो गया है आज तेवर अलग ही है वहीं मुर्शिद रज्या ने रिप्लाई गिया आप एक्टिंग शुरू कर दीजिए आप सफल होंगी निशिंत बार द्वाज ने लिखा छोड़ी ऐसे ट्विट मत करें जिनने बाद में पढ़कर खुदी सोचे की ये किस गली आ गई मैं सतीश कुमार ने रिप्लाई किया राम रहीं पैरोल पर बाहर आये तो हाई अमा हाई अबा हाई मोदी हाई खटर केरल का बलतकारी बीसप जमानत पर बाहर गूं में पीडित नन को दमका ए गवाब खादर की भत्या करवाए तो हबा डबा जबा मनोज गुमार रिप्लाई गया देखना कहीं आका नराज ने हो जाएं जुबल ने रिप्लाई किया कि यह आप कहरी हो अंजना ओमका शफ चाची जी फेकू सुन लेगा तो दलाली के पैसे नहीं मिलेंगे ना विदेशों में गूमने को मिलेगा सुदा नसू ने लिखा गिए लेकिन बीजेपी की सरकार को सविकारिया है और आपकी तो नोकरी ही बीजेपी के दम पर चमक रही है बनी सिंग ने रिप्लाई किया बीजेपी के खिला पोस्ट पक्का गर्मी असर कर गई आपके दिमाग को तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से अंजना ओमकश्यप को लोगों ने निशाना बनाया इस ट्वीट के बाद दोस्तों आप भी अपनी राइक कोमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए कि आप अंजना ओमकश्यप की इस ट्वीट पर क्या कहना चाते हैं घन्यवाद दोस्तों देखते रही है सच की आवाज और देख रही है सच की आवाज सच आएगा सामने जूट होगा बेनकाब सच की आवाज को सब्सक्राइब करें साथ में इस बैल आइकन पर भी कलिक करें